हेलो बच्चों, स्वागत है आप सभी का RVeduTube क्लास में। तो आज मैं क्वेश्चन लेकर के आया हूँ क्लास नाइन्थ की मैथ से, एक्सरसाइज 1.1 का क्वेश्चन नंबर 2 है। चलिए इस वीडियो में हम क्वेश्चन को देखते हैं क्या कह रहा है question. Question number 2, find 6 rational number between 3 and 4। तो यहाँ पर हमें 3 और 4 के बीच में 6 रेशनल नंबर बताने हैं। तो देखो ये क्वेश्चन इजी होता है, तो फिर चलो इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। देखो सबसे पहले हमें ये देखना होता है कि भाई कितने नंबर बताने हैं, कितने बताने हैं यहाँ पे 6। Solution, we have to find 6 rational number between 3 and 4, then सबसे पहले हम फाइंड करते हैं n। ठीक है, क्या फाइंड करते हैं n। n क्या होता है, देखो ये वाला जो नंबर क्वेश्चन में दिया होता है कि भाई कितने बताने हैं, तो यहाँ पर 6 बताने हैं, तो 6 में क्या करते हैं 1 ऐड कर देते हैं। क्या करते हैं 6 प्लस 1, 6 में 1 ऐड कर देते हैं। क्वेश्चन में जितने नंबर पूछा हो उसमें 1 ऐड कर दीजिए। तो यहाँ पर 6 में हम 1 ऐड कर रहे हैं तो इनकी वैल्यू कितनी आ जाएगी 7। क्या आ जाएगी 7। नाउ ये देखो ये जो 3 एंड 4 यहाँ पे लिखा हुआ है ना, तो यहाँ पे लिखिए 3 एंड 4, क्या लिखिए 3 एंड 4। अब देखो सबसे पहले आप क्या कर सकते हो यहाँ पर कि इनके नीचे 1 आप अपनी तरफ से बढ़ा सकते हो। कोई भी नंबर दिया है तो उसके डिनोमिनेटर में 1 आप अपनी तरफ से बढ़ा सकते हो। सो मैंने यहाँ पर बढ़ा दिया 3 अपान 1, 4 अपान 1। आप क्या करेंगे, ये जो n होता है इससे नीचे ऊपर मल्टीप्लाई कर देंगे, तो n मतलब 7। सो यहाँ पर ऐड करेंगे 3 over 1 into 7 into 7 and 4 over 1 into 7 into 7। तो यहाँ से कितना आ जाएगा 3 सेवन जा 21 ओवर 7 एंड 4 सेवन जा 28 ओवर 7 वन जा 7। अब देखो 21 से 28 के बीच में 6 रेशनल नंबर आपको मिल जाएंगे, 6 रेशनल नंबर मिल जाएंगे। कैसे, 21 के बाद कितना आता है 22, तो 22 over 7, 23 over 7, 24 over 7, 25 over 7, 26 over 7 and 27 over 7। 1 2 3 4 5 6। तो कितने रेशनल नंबर मिल गए आपको, 6 रेशनल नंबर मिल गए। तो यहाँ पर हम राइट कर सकते हैं सो 22 over 7, 23 over 7, 24 over 7, 25 over 7, 26 over 7 and 27 over 7 are the 6 rational number between 3 and 4। Okay, तो ये हमारा इस क्वेश्चन का आंसर होगा।
एक बार आप फिर से देख लो क्या करना होता है। क्वेश्चन में हमें जितना नंबर फाइंड करने को बोलता है, हम क्या करते हैं, एन की वैल्यू फाइंड करने में इस नंबर में जो क्वेश्चन में बोला है उसमें एक प्लस कर देते हैं, वन ऐड कर देते हैं, तो सिक्स प्लस वन सेवन। अब हमें जिनके जिनके बीच में नंबर फाइंड करना है उनके अपान वन कर लेंगे, जैसे three upon one, four upon one, seven से मल्टीप्लाई करेंगे नीचे ऊपर, यहाँ भी सेवन से नीचे ऊपर मल्टीप्लाई करेंगे, इससे हमारा डिनोमिनेटर सेम हो जाएगा और हमें जो नंबर मिलेगा उसके बीच के नंबर को हम फाइंड कर लेंगे। तो ये हो गया हमारे इस क्वेश्चन का आंसर। आप चाहो तो इसे राइट डाउन कर लो या वीडियो को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लो।
तो दोस्तों कमेंट बॉक्स में बताएं कि वीडियो आपको कैसा लगा। वीडियो अगर जरा भी पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। अगर इस चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें। हम मिलेंगे अगले वीडियो में अगले क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए थैंक यू क्लास।